आप से कहा देखिए ये आपका हक बनता है ये आपकी जमीन है और अगर कानून में लिखा है कि पाँच साल के अंदर अगर काम नहीं हुआ तो जमीन वापस जाएगी तो मैं गैरंटी करके आपको कहता हूँ उच्छतिसगार की कॉंग्रेस पार्टी गैरंटी करके कहती है कि कानून कौन लागू करके दिखा देगा क्यूंकि कानून हिंदुस्तान में कि सब के लिए होता है कानून सिर्फ बड़े उध्योक पतियों के लिए यह सबसे अमीर लोगों के लिए नहीं बनता है जब हिंदुस्तान में कानून बनता है तो वह कानून हिंदुस्तान के कानून सहर नागरिक के लिए बनता है जा हो आदिवासी हो किसान हो मजदूर हो या सबसे बड़ा बिजनिसमेन तो हमने जो आपको वाइदा किया का और मुझे खुशी हो रही है कि बस्तर में यह एतिहासिक काम किया गया है और बगेल जी ने कहा कि देश का यह पहला प्रदेश है जिसने आदिवासियों को किसानों को जमीन उनकी जमीन वापिस देए मैंने दूसरे भी वाइदे आपसे किये थे मैंने आपसे कहा था कि जल जंगल और जमीन का हक आपका है आपका जल आपकी जमीन आपका जंगल और जो इस जंगल में उगता है उसका फाइदा आपको मिलना चाहिए और मैं पिल्प कुशी से कहता हूँ तेंदू पत्ता के लिए आपको चार हजार रुपे का रेट मिलता है किसानों से हमने कहा कि आप दिन भर लगे रहते हो और मैं पब्लिक मीटिंग में पूछता था जब बीजेपी की सरकार्थी में पूछता था भई या बताओ धान के लिए आपको क्या दाम मिलता है और 36 गर के किसान हाथ उठाके कहते थे क्या कहते थे कितना मिलता था आपको बीजेपी के समय कहते थे 1400 1500 अब मैं वही सवाल आप से पूछना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के सरकार में आपको दाम के लिए कितना रुपे मिलता है पच्छी सो रुपे तो आप मुझे एक बात समझाईए जब यहां रमन सिंग जी की सरकार थी जब हमने जमीन के बात की सही दाम देने की बात की पेंदू पत्ता की वो कहते थे पैसा नहीं है हम पच्छी सो रुपे नहीं दे सकते तो मैं और से सवाल पूछना चाहता हूँ अगर तब पैसे नहीं थे तो आज पैसे कहां से आ गए यह कैसे हो सकता है कि जब बीजेपी की सरकार चत्तिस गड़ में थी तो किसानों को सही दाम देने के लिए पैसे नहीं थे मगर जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आई वैसे ही किसान को 2500 रुपे दान के लिए मिलने शुरू हो गए तेन्दू पत्ता के लिए 4000 रुपे मिलने शुरू हो गए भाईयों और बहनों पैसे की कोई कमी नहीं है बीजेपी के पास आरेसेस के पास रमन सिंग्जी के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी वो आपका पैसा आपसे छीन के या अपने जैब में डालते थे या पिर अपने पंदरा उदियोग पती मित्रों के जैब में डालते थे मैं आपसे कहा किसान को सिर्फ सही दान नहीं मिलेगा 36 गर में फूट प्रोसेसिंग यूनिट्स का फूट प्रोसेसिंग फैक्टरी का जाल बिछाए जाएगा याद है आपको यहाँ पर मक्के को प्रोसेस करने की फैक्टरी का काम शुरू हो गया है और हमने अभी काम शुरू किया है हमारी सरकार यहां तीन चार पांच साइट से नहीं है कम से कम समय में हमने एक के बाद एक एक के बाद एक जो वाइदे आप से किये ते पूरे किया सबसे बड़ा वाइदा मोदी जी सारे तीन लाग करोर रुपए 15 लोगों का कर्जा माफ किया है 12 लाग करोर रुपए बचा है करने जा रहे हैं एक के बाद एक कौन लोग है अनिलंबानी निरव मोदी मेहुल चौकसी ललत मोदी यह लोग है चौर तो नरेंद्र मोदी चौरों का कर्जा माफ करता है और हमने मीटिंग में कहा अगर नरेंद्र मोदी अगर चौकिदार चौरों का कर्जा माफ कर सकता है तो कौंग्रेस पार्टी चौरों के किसानों का कर्जा माफ करके दिखा देगी और हमने आप से कहा चौकिदार में दस पंदा साल से कर्जा माफ नहीं किया नरेंद्र मोदी ने पंदरा साल दस पाँच साल में दिल्ली में पंदरा साल गुजरात में एक उपन आप किया हमने आप से कहा दस दिन गिनो दस दिन गिनो एक दो तीन चार पांच छे साथ नौट दस और सच्चाई क्या निकली आपने गिना एक गंटा दो गंटा तीन गंटा चार गंटा पांच गंटा छे गंटा चे गंटे ने काम हो गया हजारों क्रोड रुपे जो आपका धन था चुप तिसगर की सरकार का नहीं चुप तिसगर के किसान का जो धन था जो आपका अपमान हो रहा था जो आपसे चोरी की जारी थी वह पैसा हमने उपा के आपको वापिस दिया कहा भाई और बहनों किसानों यह आपका है लीजिए और नरेंद्र मोदीजी का जवाब बजट में नरेंद्र मोदीजी कहते हैं किसानों के लिए हम नई योजना लाएं नई योजना लाएं और जब finance minister ने योजना अनाउंस की BJP के पूरी cabinet ने सब MP ने पाँच मिनट पाँच मिनट यूँ धरा धर ये देखो यूँ ताली बजाए धर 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 मैंने सुच वह यह क्या हो गया यह क्या कर रहे पाँच मिनट ताली बजा रहे पता लगा नरेंद मोधी ये finance minister ने कहा बाई और बहनों हिंदुस्तान के किसानों का हिंदुस्तान के किसानों को हम 17 रुपे देंगे दिन के 17 रुपे मतलब एक परिवार को 17 रुपे एक वियक्ती को मosionों परिवार के एक विरक्ति को साड़े तीन रुपgood और बीजेपी कि लोग धड़ा धर्टार भी बजा रहे हैं, धड़ा धर्टार भी बजा रहे हैं, मजाक बना रखा है, उससे कुछ दिन पहले हमने यहीं अनौंच किया, 36 गर में, कि कॉंग्रेस पार्टी गैरंटी करके, जैसे हमने कर्जा माफी की, जैसे हमने बस्तर में ज हमने कहा कि हम गैरंटी करके कह रहे हैं, और हिंदुस्तान का हर गरीब व्यक्ति, किसी भी जात का, किसी भी धर्म का, कहीं का भी, आदिवासी दले, पिछला, जो भी हो, अच्छी तरह सुन ले, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार गैरंटी करके, देश के हर गरीब नागरिक को मिनमम इंकम का गैरंटी दे रही है, मतलब हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में सीधा, जैसे नरेंद्र मोदी ने अने लंबानी के बैंक अकाउंट में पैसा डाला, डायरेक्ट, सीधा, हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में सीधा कॉंग्रेस पार्टी पैसा लेगे हैं बीजे पिलोग के लोग घबडाना है कहते हैं यह आप तो फस गए चलो चलो साड़े तीन रुपए हिंदुस्तान के इसान वो दे दो ना हम साड़े तीन रुपए नहीं देंगे हम सत्रह रुपए नहीं जितना पैसा आपने अने लंबानी को दिया है लाकों करोर रुपे आपने उनको दिये है जो आपने उनको दिया हम इनको देंगे करो जो करना है हिंदुस्तान के हर नागरिक को हर गरीब यक्ति के बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी पैसा डाल के दिखा देगी आदेंगे आपने सच्चा ही देख लिए नरेंद्र मोधीजे आते हैं कि कहते हैं हर बैंक अकाउंट में 15 रुपए डालूंगा मिल गया मिला सुनाई नहीं दिया मिला देश के चौकिदार नहीं थो नहीं जोड़ से चौकिदार अभी नहीं बात बनी तंबो को हिलाओ चौकिदार हाँ ये अब देखिए चौकिदार ने कहा पंद्रा लाग रुपए दूंगा अन्य लंबारी को 45,000 क्रों रुपए इंद्रस्टाइन के 15 बिजनस्मेन को 3,5,3,0,0,0,0,0,000 क्रों रुपए करजामाफ की आपको कितना दिया बताओ एक पैसा नहीं दिया चलो दूसरी बात करते है रोजगार की बात की बदो करोर युवाओं को रोजगार देंगे कितने रोजगार दिये रोजगार युवाओं को बताओ ठीक है उसको छोड़ो अगली बात करते हैं किसानों को सही दाम देंगे किसानों को सही दाम दिया अच्छा उसको छोड़ो उसको छोड़ो कहा था करजा माफ करेंगे किसानों ना करजा माफ किया नहीं किया अच्छा चलो उसको छोड़ो अगली बात पर चलते हैं आप लोग भीमा का पैसा देते हो, भीमा का पैसा किसको जाता है, अनिल्मानी को, आप पैसा दो, नुकसान होता है, आंधी आती है, होला गिरता है, और आपका पैसा सीधा निलम्मानी की जेब में बड़ बड़े उद्योग पतियों की जेब में नोट बंदी की बात करते है आपको क्या क्या दिया मैं बता रहा हू means नोट बंदी की बात करते हैं काले धन के खिलाफ लड़ाई बुला था न? बुला था आप लाइन में खड़े थे यादे आपको आप जो यहाँ बैटे आपको यादे अच्छा एक बात बताओ लाइन में अनिल लंबानी दिखा था मेहुल चौकसी निरभ मोधी ललिक मोधी नहीं दिखे आपने इमानदार लोगों की लाइन देखी माता और मेहनों से पैसा लिया गया चीना गया मुझे एक बात समझा दो अगर काले धन के किलाव लराई थी तो यह लाइन में इमानदार लोग सब क्यों खड़े थे क्योंकि चौकी दाए यह अब आप से पैसा जीना लाकों करोर रुपए और करजा मात उनका किया पिर से बोलो चोरों का करजा यह कौन थे मैं बताता हूं तीस हजार करोर रुपए मेहुल चोकसी तीस हजार करोर रुपए नीरव मोदी पैंतालेस हजार करोर रुपए अनिलंबानी दस हजार करोर रुपए विजय मालिया ललत मोदी यह लोग थे अब चोटे तुकंदारों की बात करते हैं चोटे भी अपारियों की बात करते हैं स्मॉल मीटियम बिजनिस वाले को बात करते हैं पहले आपकी पीठ तोड़ी आपसे कहते हैं 500 रुपए 1000 रुपए का नोट कर रदि कर रहा हूं उसके बाद कहते हैं चलो बात नहीं वनीं डुलाओ लाओ जो लाते हैं बारागे जिरात को गबबर सिंग टैक्स और सब के सब भियापारियों खतम कर दिया और चत्तिसगर के भियापारी जो चोटा बिजनेस मिडल साइस बिजनेस चलाते हैं उनसे मैं कहना चाहता हूं अच्छी तरह सुन लो सिर्फ चत्तिसगर के नहीं पूरे हिंदुस्तान के 2019 में यह ज अच्छा जी एसटी बना देंगे एक टैक्स होगा पांच अलग लोग टैक्स निहोंगे और आपको आज जो लोग तंग करते हैं आप से पैसा चीनते हैं चोरी करते हैं वह आप पर दबाब नहीं डाल पाएंगे आप इमानदारी से काम करोगे एक टैक्स होगा सिंपल सा टैक्स होगा आप अपना सिंपल सा टाइस दोगे और गब्बर सिंग टैक्स को हम खतम करके जी एस टी लागू कर देंगे कि आखरी बाद में 36 गर्ण बस्तर से कहना चाहता हूं देखिए आपका मेरा पुराना रिष्टा है चाहे वो जवालना नहरू जी हो इंद्रा गांधी जी हो सुन्या गांधी जी हो राजीव गांधी जी हो हमारा पुराना परिवारिक रिष्टा है अधिवासियों से बस्तर की जनता से और मैं आपको उसर्फ एक काप बात कहना चाहता हूं चाहे आपकी जमीन का मामला हो, चाहे किसानों का मामला हो, तेन्दु पत्ता का मामला हो, जंगल का हो, जमीन का हो, जल का हो, आपके दो-तीन सिपाई यहां सामने बैठे हुए हैं, और आपका एक सिपाई दिल्ली में लोकसभा में बैठा हुआ है, जो भी आप चाहते हो, मेरा दर्वाला आपके लिए खुला है यह राजनेतिक रिष्टा नहीं है यह प्यार का रिष्टा है आप मालिक हो जो भी आप चाहते हो आप मेरे पास आओ और मुझे साथ कह दो राहूल हम आपसे यह मदद चाहते हैं मैं आपको सीधा बता दूँगा अगर करा जा सकता है मैं आपको सीधा बता दूँगा करा जा सकता है और हम उस काम को कर देंगे और अगर कमी होगी वह भी आपको बता दूँगा मगर मैं आपसे सच बोलूँगा मैं आपसे जूटे वाइदे नहीं करने वाला हूँ मैं आपका आधर करता हो मैं आपसे प्यार करता हो और मैं आपसे सच्चाई का रिष्टा रखना चाहता हो आपने मुझे इतना प्यार दिया हो सिर्फ इस इलेक्शन में नहीं मैं भूलता नहीं हो पिछले इलेक्शन में भी इस इलेक्शन में भी आपने हमारा पूरा समर्तन किया मैं इस बात को भूलने नहीं जा रहा हूँ प्यार का रिष्टा है आप सब का दिल से और सब को सब को दिल से माताई बेहने युवाओं को सब को दिल से भुजुर्गों सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जहिए अभार प्रदसन करने के लिए ग्राम पंचायत के सरपंच पति लाल कस्यप को यहाँ पे मैं आमंत्रित करता हूँ राव जी का भार करेंगे अलो आज आम चो बीच में आम चो राश्टी अद्देक्ष रावल गांदी जी आम चो मुक्य मंत्री गुबेस बगेल जी अर आम चो जित्रोवन मंत्री गण जी जित्रोविदाय गण अच्छा ही लाँ आम चो बीच में बड़या गोट के सांगला दस गाँ चो जमीना फुसी बिती पूरा पाज पट्ता वित्रण हो ली आज ले आम चो दोख पुरा मेटली आज ले आम चो जमीन के बड़या खमावा अर प्यार से रोवा इत्रे बोलो मचवारिक बिजान करें से जय इन जय वारत अच्छा बले से राउल गांदी अच्छा बोले से एक गोट पर सांगें दे अच्छा बले से एक बले से जय वारत